श्रिशाम परिवार संस्था द्वारा 14 मही को भवे खाटू शाम संकीरतन का आयोजन की आ जा रहा है जिसके चलते आज सिविल लाइंस इलाके के आरेजजी स्कूल में बने साइंधाम मंदिर में संस्था के सदस से वपदधिकारियों ने हवन यग आर्थी करके शिरुवात की बाद में भंडारी का आयोजन की आ गया श्रिशाम परिवार संस्था के पदधिकारी डॉक्टर गॉरफ कुमार ने बताया अजारेजजी स्कूल में साइंधाम मंदिर में हवन यग करके आयोजन का श्रिगनेश किया गया डॉक्टर गॉरफ कुमार ने शेहरवासियों से अपील करते हुए खादू शाम संकीरतन में ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुचकर बाबा की गुर्गान को सुने और धर्मला कमानी की अपील की खादू शाम बाबा की वो यह अपना है कुलारे दिर नारे की जै वो तीर बार नारी की जै लाज बचाने वारे की जै खादू नरेश की जै मारे के साहरे की जै तो तो अबेकर पर संख्या दुक्तर गुर्फ गुमार स अचुत्र गुर्फ कुमार आशुत जुपता दूक्तर रोहत अगरवाल अध्याक्षुच्पता महामंधर रिलक्ष उमदान कोशा अध्याक्र अध्याद संगुच्ण उपाध्यक्ष दिवांशुपाल, डॉक्टर अंतरक्ष अगरवाल, सहकोशा अध्यक्ष पारिश सिक्का, उपसचिव अनुराग गुपता, मीडिया प्रभारी गौतम पाल, अमन अरोडा, प्रतीक अगरवाल, महेपाल सैनी, पुनीद आदिलोग मौचूद रहे गीर्तन है, और वहां के सेलेबिटी सिंगर जो हैं, उसके कनहिया मितल जी आ रहे हैं, और कनहिया मितल जी आगे और उसका एक भवे दरवार सजेगा, बड़े लोग होंगे, हमारा पचास से साड़ या लोगों का आने के अनुमान है, आज हम लोगों ने कारेकरम शुरू किय सब काम होता रहे और कोई बगार किसी कस्टों के काम सारे निपटते जाएं, और एक अच्छा सा बवे संकीरतन हम लोग आयूजन कर पाएं, और आने वाले समय में हम लोगों ने आगे बहुत कुछ सहस्ता गेंटर सोचावा हैं, जिसमें हम धार्मिक के प्रकार के संकीरतन बंडारे हैं कई चीज़ें हम इस पर तफना चाहें हैं, मुराजबाद के नागरिकों से मैं यही कहना चाहूंगा कि आप सब लोग आएं, खाटू शाम जी का अपने हाजरी लगाएं, कीरतन में महाउत समय हाजरी लगाएं, और लगा के धरम लाब कमाएं, और अगर हो सक के मैक्सिमम से मैक्सिमम जितने लोग आ सके लेके आएं, जागा की कोई कमी नहीं है, सिब भाब पूर से सब आ चकते हैं